हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का IAS PSC SOLUTION में। तो देखिए, दो दिन से हमारा Science नहीं आ रहा था, आज से फिर से हम इसको रेगुलर कर रहे हैं। और जैसा कि आपको पता है कि 2000 MCQs का सीरीज हमारा आ रहा है 67वीं BPSC और CDPO के लिए। इसमें मिक्स क्वेश्चन होता है, फिजिक्स के भी होते हैं, केमिस्ट्री होता है, जीव विज्ञान होता है, सब कुछ होता है। ये सेट नंबर 15 है हमारा, ठीक है, सेट नंबर 15 है। और प्रत्येक सेट में जैसा कि आपको पता है कि 50 MCQs में आप लोगों को कराता हूं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram Group को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहां से जा करके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और भी टेलीग्राम में बहुत सारे स्टडी मटेरियल आपको मिलते हैं। अगर Telegram Group नहीं मिल रहा है आप लोगों को, लिंक से नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, तो सर्च कीजिएगा IAS PSC PSC SOLUTION, ठीक है, ये सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ग्रुप आपको मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, क्योंकि देखिए मैं लगातार आप लोगों के लिए BPSC के लिए बहुत सारे कंटेंट लेकर के आ रहा हूं, तो इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। लाइक शेयर, आपके लाइक शेयर से ही हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब ये रहा पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किस वायरस की खोज हुई थी? कहा यह जा रहा है, हम्म, अच्छा अच्छा, फॉर्म फिल कर दिए, बताइए। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किस वायरस की खोज की गई थी? वायरस नाम से, जैसे ही वायरस का नाम लेते हैं सबसे पहले हम लोगों के मन में अब कोरोना बैठ गया है ना, कोरोना। तो देखिए इसका सही जो आंसर होगा वो होगा टीएमवी, ठीक है, टीएमवी वायरस। टीएमवी वायरस सर्वप्रथम इवानोव्स्की महोदय ने, ठीक है, याद रखिएगा कि युवा इवानोव्स्की, इवानोव्स्की महोदय ने सर्वप्रथम टीएमवी वायरस की खोज की थी। टीएमवी वायरस कहने का मतलब ये, अच्छा एक चीज और पूछा जा सकता है कि कब इसकी खोज की गई थी, तो उन्नीस सौ बेरासी ईस्वी में इसकी खोज की गई थी। अगर इसका फुल फॉर्म आप लोगों को पता है तो आराम से जान जाएंगे कि ये वायरस कहां पर मिला होगा, ठीक है। इसका पूरा नाम है तंबाकू मोज़ेक विषाणु, ठीक है, तंबाकू मोजैक, मोजैक विषाणु, ठीक है, टोबैको मोजैक विषाणु इसका पूरा नाम है। यानी कि कहीं ना कहीं तंबाकू पर यह मिलता होगा, है ना। तो ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये जो तस्वीर है इस तस्वीर को आप ध्यानपूर्वक अगर देखेंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा इसको बड़ा करता हूँ। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं अगर आपको क्लियर नजर आ रहा है तो ये एक वायरस की संरचना है, ठीक है, ये एक वायरस की संरचना है और ये एक लीफ है, ये एक पत्ती है और ये पत्ती है तंबाकू की पत्ती है, ठीक है, ये तंबाकू की पत्ती है। और तंबाकू में ये जो पीला पीला जो धब्बा देख रहे हैं आप, ठीक है, ये जो पत्ती है यहाँ पे पीला पीला जो धब्बा आप लोग देख रहे हैं, ये पीला धब्बा वायरस वाला है, ठीक है, वायरस वाला है। और सर्वप्रथम इसी की पहचान की गई थी, यही वायरस सबसे पहले खोजा गया था, ठीक है, यही वायरस सर्वप्रथम खोजा गया था, ठीक है, यस। अगला प्रश्न है, विषाणुओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? विषाणुओं के संबंध में, विषाणुओं के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, प्रजनन करने के लिए विषाणुओं को जीवित कोशिकाओं की आवश्यकता होती है। बिल्कुल, देखिए जैसे अगर हम लोग बात करें तो कहा जा रहा है कि ये जो कोशिका है प्रजनन करने के लिए, इनकी बढ़ोतरी के लिए विषाणुओं को जीवित कोशिका की जरूरत होती है। जीता जागता एक उदाहरण दे रहा हूं आप लोगों को, जैसे कोरोना वायरस, ठीक है, कोरोना वायरस अगर हमने देखा था कि किसी भी वस्तु को नहीं पकड़ रहे थे, है ना, किसी भी चीज को नहीं पकड़ रहे थे, इसलिए हाथ में ग्लव्स लगा रहे थे, मास्क पहन रहे थे, इसलिए कि अगर उसमें कोरोना वायरस है, मान लिया कि इस पेन में वायरस है, ठीक है, वायरस है, अगर हम इसको ऐसे पकड़ लेंगे तो ये वायरस हमारे शरीर में चला जाएगा और शरीर में जाके हमारे अंदर का जो कोशिका है उसमें जाकर के ये प्रजनन करेगा और वहां पर प्रजनन करके और अपार वृद्धि करेगा, ठीक है, अपार वृद्धि करेगा। तो ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ये ठीक है। इसके बाद है सभी विषाणु परजीवी होते हैं, जितने जो विषाणु होते हैं वो परजीवी होते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है। ये प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं, ये विषाणु जो है क्या प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं? नहीं, ठीक है, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। ये पोषक के बाहर से ये रासायनिक पदार्थों के समान होते हैं, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते। पोषक के बाहर विषाणु रासायनिक पदार्थों के समान होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर होगा, राइट आंसर होगा, ठीक है। ये देखिए ये है एक वायरस की संरचना, ठीक है, ये एक वायरस की संरचना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कोशिका है, प्रोकैरियोटिक कोशिका है और यहाँ पर एक यूकैरियोटिक कोशिका है। तो इसके प्रजनन की अगर हम लोग बात करें तो इसके प्रजनन के लिए, ठीक है, ये सेल है, ठीक है, ये सेल है। इसके प्रजनन के लिए मान लिया कि अगर ये वायरस का सेल है, ठीक है, वायरस, अगर ये वायरस का सेल है तो इसके प्रजनन के लिए एक बॉडी की जरूरत होगी, एक सेल की जरूरत होगी, जीवित सेल की जरूरत होगी, ठीक है, जीवित सेल की जरूरत होती है। गुड इवनिंग। हाँ, सी बिल्कुल ठीक है, सी ठीक है। पत्ती के आधार के समीप निकलने वाली पार्श्व अतिवृद्धि कहलाती है। पहले तो क्वेश्चन को अच्छे से समझना होगा, इसके बाद आंसर कीजिए, ठीक है। कहा जा रहा है कि पत्ती के आधार के समीप निकलने वाली पार्श्व अतिवृद्धि कहलाती है, पृथुपर्ण, सहपत्र, अनुपर्ण या सत्यपर्ण। देखिए बाबू, इसका सही आंसर होगा अनुपर्ण, ठीक है, इसको अनुपर्ण कहा जाता है। अब दिखाता हूं एक इमेज। ये जो आप देख रहे हैं तस्वीर, यह एक पत्ती की तस्वीर है, ठीक है, ये एक लीफ है। जैसा कि आपको पता है कि मान लिया कि एक पौधा है, ठीक है, तो पौधे में ऐसे तना होती है, ठीक है, पौधे में ऐसे तना होती है और इस तने से और भी तने निकलते हैं, ठीक है, और भी ऐसे तने निकलते हैं और इसमें ऐसे पत्ता होता है, जैसा कि इस पत्ती को आप देख पा रहे हैं, ठीक है, ये पत्ता निकलता है। तो जहां से पत्ती निकलती है, ठीक है, जहां से पत्ती निकलती है, ये वाला भाग आप देख रहे हैं, ये डंठल जो तना है इसको देख रहे हैं आप, और यहां से ये पत्ती निकल रहा है, ठीक है, यहां से ये पत्ती निकल रहा है, इसको कहा जाता है पर्ण आधार, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, इसको पर्ण आधार कहा जाता है, ठीक है, इसको पर्ण आधार कहा जाता है, या इसको कहा जाता है, या इसको क्या कहा जाता है, पार्श्व अनुपर्ण कहा जाता है, ठीक है, इसको अनुपर्ण भी कहा जाता है। यही भाग अनुपर्ण कहलाता है। फिर से क्वेश्चन की ओर आते हैं, अब समझ में आ गया होगा आप लोगों को। यहां पे कहा जा रहा है कि पत्ती के आधार के समीप निकलने वाली पार्श्व अतिवृद्धि क्या कहलाती है, तो अनुपर्ण, ठीक है, इसी को कहां चला गया, इसी को अनुपर्ण कहा जाता है, ठीक है। और आपने देखा होगा ये पत्ती में आप देख रहे हैं कि पत्ती थोड़ी सी यहां से ऐसे लंबी होती है, ठीक है, ऐसी यहां से एक डंठल टाइप का होता है। तो ये जो डंठल है ना, थोड़ा सा ऐसा जो डंठल होता है पत्ती का, उसको पर्णवृंत कहते हैं, ठीक है, इसको पर्णवृंत कहते हैं।
अब पत्ती में बीच में ऐसे एक डंठल टाइप का होता है, ठीक है, ऐसे होता है और ऐसे ऐसे निकला हुआ होता है, ठीक है, ऐसे ऐसे निकला हुआ होता है। तो ये जो बीच वाला ऐसे होता है ना, बीच वाला ऐसे होता है, इसको कहा जाता है मध्य सीरा, ठीक है, इसको मध्य सीरा कहा जाता है। और ये वाला जो इधर इधर ऐसे निकला हुआ है, इसको कहा जाता है सीरा, ठीक है, इसको कहा जाता है, इसको सीरा कहा जाता है। अब यहां पर आप देखेंगे, अब यहां पर देखेंगे तो ये वाला जो पत्ती का जो भाग है, ठीक है, ये पूरा का पूरा ऐसे यहां से यहां तक, इसको कहा जाता है पर्ण फलक, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, इसको पर्ण फलक कहा जाता है, ठीक है, इसको पर्ण फलक कहा जाता है। सूर्यमुखी में पुष्पक्रम का प्रकार है, बताइए। सूर्यमुखी, सूर्यमुखी इसका नाम सनफ्लावर इसलिए है कि सूर्य जिधर जिधर ऐसे जाता है, ये इसका जो फूल है ये उधर उधर ऐसे सूर्य की ओर मुड़ते जाता है, है ना, इसीलिए इसको सूर्यमुखी कहा जाता है। सूर्य की ओर मुख कर लेता है ये फूल, है ना, सनफ्लावर। देखिए इसका सही आंसर होगा मुंडक, ऑप्शन बी कैपिटुलम। सूर्यमुखी में पुष्पक्रम का प्रकार कैसा है, तो इसको कैपिटुलम कहा जाता है। अब आपको समझाता हूं कैपिटुलम आखिर है क्या। कैपिटुलम या इसको मुंडक कहा जाता है। इस प्रकार के जो पुष्पक्रम होते हैं ना बाबू, इस पुष्पक्रम में मुख्य अक्ष का जो शीर्ष होता है एक उत्तल पुष्पासन जैसा बना हुआ होता है, मतलब कि ऐसे गोल टाइप का पुष्पासन के जैसा बना हुआ रहता है और इस पे बहुत सारे पुष्पक इकट्ठे रहते हैं, मतलब कि फूल इसमें इकट्ठे रहते हैं, देख सकते हैं आप। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, ठीक है, ये सूर्यमुखी का जो फ्लावर है, फूल है, इसको आप इसमें देख सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो पुष्पक्रम है, ठीक है, मान लिया कि ये पूरा का पूरा जो फूल है, फूल है, ठीक है, मुख्य अक्ष का जो शीर्ष है ये उत्तल की भांति लग रहा है, ठीक है, ये लग रहा है बिल्कुल उत्तल के जैसा ये लग रहा है और इस पर कई सारे पुष्पक इकट्ठे हैं, है ना, ये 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 बहुत सारे छोटे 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 पुष्पक जो है इसमें इकट्ठे हैं, ठीक है, तो इसको कहा जाता है मुंडक, ठीक है, इसी को मुंडक कहा जाता है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन से जानवरों के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं जो वास्तव में रोशनी को पहचानने वाले केवल नेत्र बिंदु होते हैं? ध्यान से आंसर कीजिएगा, सोच समझ करके। Good evening.
नहीं, सूर्यमुखी फूल नहीं होता है, सूर्यमुखी जानवर होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से जानवरों के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं? बहुत ही साधारण उनका आंख होता है, नेत्र होता है, जो वास्तव में रोशनी को पहचानने वाले केवल नेत्र बिंदु होते हैं। सिर्फ रोशनी को पहचानता है और रोशनी को पहचान कर भाग जाएगा। कौन है? क्वेश्चन नंबर पांच, इसका सही आंसर होगा प्लेनेरिया। अब प्लेनेरिया कौन है, क्या है, अब दिखाता हूं आपको तस्वीर में। इस तस्वीर में आप देखिए, ये जो है आपको समुद्र में दिखेगा, ये समुद्र में दिखेगा, नदी में दिखेगा या झील में पाया जाने वाला ये एक जीव है, ठीक है, यह एक जीव है और ये इसी को प्लेनेरिया कहा जाता है। ये इसकी आंखें हैं, ठीक है, ये इसकी आंखें हैं। प्लेनेरिया के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं, इसके नेत्र जो है बहुत ही साधारण होते हैं। वास्तव में ये रोशनी को पहचानने वाले नेत्र बिंदु होते हैं। रोशनी के स्रोत से ये दूर भागते हैं और ये आंख इसी में इनकी मदद करता है, रोशनी से दूर भागने में इनको मदद करता है, इनकी मदद करता है, ठीक है। नेरिस, फेरेटिमा तथा हिरुडिनेरिया किस संघ के उदाहरण है? अब इसकी भी तस्वीर मैं दिखाऊंगा आप लोगों को, आराम से पहचान लेंगे आप लोग। कहा जा रहा है कि नेरिस, फेरेटिमा मतलब केंचुआ और हिरुडिनेरिया रक्त चूसक जोंक किस संघ के उदाहरण है? देखिए इसका सही आंसर होगा एनेलिडा, ठीक है। ऑप्शन सी जो कर रहे हैं एनेलिडा, वो सही कर रहे हैं, ठीक है, एनेलिडा संघ के उदाहरण है। अब थोड़ा सा देखा दिखा रहा हूं, अच्छा अच्छा, इस तस्वीर को देखिए, यहां पे आपसे कहा जा रहा था कि नेरिस, नेरिस इसको आपने देखा होगा कहीं, ठीक है, ये है नेरिस, ठीक है, इसी को नेरिस कहा जाता है। ये नेरिस है, इसको फेरेटिमा कहा जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ये है फेरेटिमा, ठीक है, ये है फेरेटिमा, ठीक है, ये है फेरेटिमा, ये फेरेटिमा है जिसको जोंक भी कहा जाता है, ठीक है, इसको जोंक भी कहा जाता है और या जोंक कहा जाता है, या ये किसानों का मित्र है, किसानों का मित्र किसानों का मित्र भी इसको कहा जाता है या इसको केंचुआ कहा जाता है, ठीक है, इसको केंचुआ कहा जाता है। जोंक वास्तव में इसको कहा जाता है, ठीक है, इसको केंचुआ कहा जाता है जो किसानों का मित्र है और ये रक्त पिशासु है, ठीक है, इसको जोंक कहा जाता है। ये सब एनेलिडा संघ के उदाहरण है। ये अगर आपके बॉडी में चिपक जाता है तो पूरा खून जो है वो चूसने लगता है, ठीक है, और खून चूस चूस करके और ये ऐसा हो गया है, मोटा ताजा हो गया है, ठीक है, इतना मोटा हो गया है। हाँ, तो ये सब एनेलिडा संघ के उदाहरण हैं। ये खंडयुक्त कृमि होते हैं, ठीक है, सिगमेंटेड वर्म्स होते हैं ये। इनका शरीर कोमल, त्वचा द्विपार्श्वीय, त्रिस्तरीय इस टाइप का होता है। अर्ध स्वायत्त, एक मिनट, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए कौन सा ऐप काम नहीं कर रहा है, सब समझ में आएगा, सब लैंग्वेज समझ में आएगा साइंस का। पहले आंसर कीजिए, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए इसका सही आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया व हरित लवक में, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में स्वयं डीएनए और सेवेंटी एस, डीएनए और सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं जो इन्हें स्वतः प्रतिकृतिकरण इसके योग्य बनाते हैं और ये अर्धस्वायत्त कोशिकांग होते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिका में उपस्थित होता है? कौन सा कोशिकांग सिर्फ पादप कोशिका में होता है, बताइए। इनमें से कौन सा कोशिकांग सिर्फ और सिर्फ मतलब कि पेड़ पौधों वाले जो कोशिका है उसमें होता है? क्वेश्चन नंबर एट, देखिए इसका सही आंसर होगा प्लास्टिड। प्लास्टिड को लवक कहा जाता है, ठीक है, इसको लवक कहा जाता है। तो हरित लवक जैसा कि आपको पता है कि ये सिर्फ पादपों में ही पाए जाते हैं, इसी कारण पेड़ पौधे का रंग हरा होता है, है ना। पेड़ पौधे का रंग कैसा होता है? हरा होता है। इसकी खोज ई हेकल महोदय ने किया था। इसकी खोज ई हेकल, ठीक है, ई हेकल महोदय ने इसकी खोज की थी। 1865 ईस्वी में इसकी खोज की गई थी। 1865 ईस्वी में इसकी खोज की गई थी। अब आपको बता दूं कि ये भी तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, ये भी, ये भी तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा होता है? तो एक होता है क्रोमोप्लास्ट, ठीक है, एक होता है क्रोमोप्लास्ट, एक होता है क्रोमोप्लास्ट, दूसरा होता है क्लोरोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। एक होता है क्लोरोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूको ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है, ल्यूकोप्लास्ट। तो तीन प्रकार के होते हैं। कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं खाली स्थान है से कोनों पर मोटी हो जाती है। कोनों पर कहा जा रहा है कि कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं जो होती है, ठीक है, ये कोनों पर मोटी हो जाती हैं। इस कारण शेयर कीजिए क्लास को, आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, बहुत कम लोग हैं, शेयर कीजिए जितना हो सके शेयर कीजिए। वो ऐप अभी काम नहीं करेगा, दूसरा ऐप आएगा, ठीक है, IAS PSC SOLUTION अभी काम नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसका सही आंसर होगा सेलुलोज और पैक्टिन, ठीक है, सेलुलोज और पैक्टिन। कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं, यहां पर मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, यह है कोलेनकाइमा ऊतक और इसकी जो कोशिकाएं हैं, ठीक है, इसकी जो कोशिकाएं कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं सेलुलोज और पैक्टिन के कारण कोनों पर मोटी हो जाती है। यहां पर जो आप देख रहे हैं, ठीक है, ये ये वाला जो भाग देख रहे हैं, ये यहाँ पर इस टाइप का जो आप लोग देख रहे हैं, ये कोनों पर मोटी हो जाती है, ठीक है। लिग्निन का स्थूलन दृढ़ोतक में पाया जाता है और सुबेरिन का स्थूलन अंतःचर्म में कॉर्क का निर्माण करता है। किस प्रकार का ऊतक नारियल की भूसी बनाता है? किस प्रकार का ऊतक नारियल की भूसी बनाता है? किस प्रकार का ऊतक नारियल की भूसी बनाता है? क्वेश्चन नंबर टेन।
देखिए इसका सही आंसर होगा स्क्लेरेनकाइमेट्स फाइबर, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये एक नारियल है, ठीक है। और नारियल को जब आप खरीदेंगे और इसको उखाड़ेंगे तो ये बीच वाला भाग होता है और फिर इसको भी तोड़ करके और अंदर का भाग हम लोग खाते हैं, ठीक है। अच्छा, कमेंट में आप लोग बताइए कि नारियल का खाने वाला भाग भाग कौन सा होता है, आप लोगों को कमेंट में बताना है। ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, यही है नारियल की भूसी, इसको हम कह सकते हैं। और ये है स्क्लेरेनकाइमेट्स फाइबर, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमेट्स फाइबर, ठीक है। ये उत्तक होते हैं और ये उत्तक परिपक्व होने पर मृत होते हैं और इनकी कोशिका भित्ति लिग्नीकृत होती है, इसीलिए ये इतना ज्यादा कठोर होता है, काफी ज्यादा ये कठोर होता है, है ना, काफी ज्यादा कठोर होता है ये। अगला है, यदि एक डीएनए में ग्वानिन की मात्रा 20% है तो उसमें साइटोसिन की मात्रा कितनी होगी? क्वेश्चन नंबर 11 कहा जा रहा है कि यदि एक डीएनए में ग्वानिन की मात्रा 20% है तो उसमें साइटोसिन की मात्रा कितनी होगी? देखिए इसका सही आंसर होगा 20%। एक चारगोफ महोदय थे, चारगॉफ महोदय, तो चारगॉफ महोदय के नियम के अनुसार ग्वानिन की मात्रा सदैव साइटोसिन की मात्रा के बराबर होता है, ठीक है। ग्वानिन की मात्रा हमेशा साइटोसिन की मात्रा के बराबर होता है। यहां पे 20% दिया हुआ है तो साइटोसिन की मात्रा भी 20% ही होगी। डी व्रीज ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? डी व्रीज महोदय ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? शेयर कीजिए क्लास को, शेयर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 12, देखिए इसका सही आंसर होगा उत्परिवर्तन का सिद्धांत, ठीक है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत। जब कोशिकाओं के केंद्र में डीएनए में कोई अस्थायी परिवर्तन होता है तो उसी को उत्परिवर्तन, म्यूटेशन कहा जाता है, ठीक है, इसको अंग्रेजी में म्यूटेशन कहा जाता है, ठीक है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत।
दाएं अलिंद, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में कहा जा रहा है दाएं अलिंद दाएं निलय के बीच स्थित दाएं ऑरिकल वेंट्रिकुलर सेप्टम में मौजूद वाल्व को क्या कहते हैं, बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह, इसको बोलते हैं त्रिकपदी वाल्व, ठीक है, त्रिकपदी वाल्व इसको बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं। अब तस्वीरों में मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूं आप लोगों को। अब यहां पे इस तस्वीर को देख सकते हैं, ये हार्ट की तस्वीर है, ठीक है, ये हार्ट की तस्वीर है, तीन तस्वीर, और इससे मैं आप लोगों को समझाने का प्रयास करूंगा। अब थोड़ा सा रुक जाइए, देखिए पहले इस तस्वीर को देखिए, दायां निलय और बायां निलय कौन सा है, ठीक है, ये है राइट एट्रियम, ठीक है, राइट दायां निलय, और ये है बायां निलय, ठीक है, ये है बायां और ये है दायां निलय, ठीक है, ये है दायां निलय। अलिंद जो है वो निलय कपाट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है द्विवलन कपाट, ठीक है, बाइकास्पिड वाल्व। बाइकास्पिड वाल्व की अगर हम लोग बात करें तो बाइकास्पिड वाल्व जो है, यहाँ पे इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि ये वाला जो भाग है, ठीक है, यहाँ पर जो हार्ट में आप देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला जो भाग देख रहे हैं, ये मिस्ट्रल कपाट भी इसको कहते हैं, मिट्रल कपाट भी इसको कहा जाता है, ठीक है, इसको मिट्रल, थोड़ा इसको और छोटा करता हूं, इसको मिट्रल कपाट भी कहा जाता है, ठीक है, मिट्रल कपाट, ठीक है, इसको मिट्रल कपाट भी कहा जाता है। अब ये जो है बाएं अलिंद और बाएं निलय के बीच होता है। ये जो भाग आप देख रहे हैं ना, इसको बोलते हैं बायां अलिंद, और ये जो देख रहे हैं ये है बायां निलय, ठीक है, ये है बायां निलय और बायां अलिंद, और इसके बीच ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला जो आप देख रहे हैं, इसी को बोलते हैं द्विबलन कपाट, ठीक है, इसी को बोलते हैं द्विवलन कपाट, ठीक है, द्विवलन कपाट इसी को कहा जाता है, और दो बलनों से मिलकर के ये बना हुआ होता है। इसके अलावा एक होता है त्रिबलन कपाट। त्रिबलन कपाट जो होता है ये दाएं और तीन बलनों से बना हुआ होता है, ठीक है, दाएं और तीन बलनों से मिलकर के बना होता है। ये दाएं अलिंद और दाएं निलय के बीच होता है। ये है दायां निलय और दायां अलिंद, ठीक है। इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो भाग है, ये इसी को कहा जाता है, इस तस्वीर में आप देख सकते हैं, इसी को कहा जाता है त्रिबलन कपाट, ठीक है, त्रिवलन कपाट, इसी को कहा जाता है, ठीक है। हम्म, हृदय चक्र क्या है? हृदय चक्र क्या है? गुड इवनिंग। हृदय चक्र क्या है? क्वेश्चन नंबर 14, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी, हृदय के संकुचन और शिथिलीकरण का एक चक्र। देखिए होता क्या है कि एक हृदय स्पंदन, ठीक है, हृदय स्पंदन समझिएगा, हृदय स्पंदन, हृदय स्पंदन की बात करें तो एक हृदय स्पंदन के आरंभ होने से दूसरे स्पंदन के आरंभ होने के बीच की जो घटना होती है, जो घटनाक्रम होती है, उसी को हृदय चक्र कहते हैं। जैसे हृदय में धक धक करता है, हम लोगों को पता है कि एक मिनट में 72 बार धड़कता है, तो एक मिनट में ये 500 बार, 2000 बार भी धड़क सकता था, यानी कि कुछ तो टाइम लग रहा है, धक धक करने में कुछ समय लग रहा है। और इस बीच में, इस बीच में जो कार्य होते हैं इसी को हृदय चक्र कहा जाता है। इसमें हृदय पेशियों का संकुचन और शिथिलन सम्मिलित होता है। हृदय चक्र की अवधि जो है वो 0.8 सेकेंड होती है। ये भी ध्यान दीजिएगा कि हृदय चक्र जो होता है, ठीक है, हृदय चक्र, हृदय चक्र की, हृदय चक्र की अवधि, हृदय चक्र की अवधि कितना होता है बाबू? तो 0.8 सेकेंड, ठीक है, 0.8 सेकेंड होता है। इसमें से अलिंद प्रकुचन, लिख लीजिएगा सब, अलिंद प्रकुचन, अलिंद प्रकुचन, अलिंद प्रकुचन कितना समय लेता है? तो 0.8, 0.1 सेकेंड, 0.1 सेकेंड, ठीक है, 0.1 सेकेंड। निलय प्रकुंचन, निलय, अभी मैं बता रहा था दायां और बायां निलय, इसके प्रकुंचन में 0.3 समय, अ, सेकेंड लगता है। प्रकुंचन इसमें 0.3 सेकेंड, 0.3 सेकेंड का समय लगता है। और पूर्ण हृदय प्रकुंचन, पूर्ण हृदय प्रकुंचन, पूर्ण हृदय प्रकुंचन इसमें 0.4 सेकेंड का टाइम लगता है। टोटल मिला दिया जाए तो 0.8 सेकेंड का समय लगता है, ठीक है, 0.8 सेकेंड टोटल अगर बात करें तो 0.8 सेकेंड का समय लगता है, ठीक है।
पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा, तस्वीर उसमें अच्छा नजर आएगा। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पथरी का निर्माण करने वाला सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? गुर्दा मतलब किडनी, किडनी स्टोन है ना, किडनी में स्टोन हो जाता है, हम लोग ऑपरेशन करते हैं, किरणों से भी तोड़ करके निकाला जाता है, काफ़ी पेन होता है, है ना। तो वो जो होता है वो क्या होता है? तो ये होता है कैल्शियम ऑक्जेलेट, ठीक है, कैल्शियम ऑक्जेलेट। इस तस्वीर में आप देखिए, ठीक है, ये तस्वीर आपको बहुत ही क्लियर नज़र आ रहा होगा, है ना, ये बिल्कुल साफ साफ आपको नज़र आ रहा होगा। ये है किडनी, ठीक है, ये है ब्रिक किडनी, ठीक है, दो ब्रिक होते हैं, दो किडनी होते हैं, और इसके बारे में भी मैं पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन कर चुका हूँ, आप लोगों को बता चुका हूँ। इस किडनी में ये जो है पूरा पैक है, इसका अंदर का भाग आपको दिखाया गया है। किडनी में ही इस टाइप का ये जो तस्वीर में आप देख रहे हैं ना, ये स्टोन जमा हो जाता है, ठीक है, ये स्टोन हमारा जो अपशिष्ट पदार्थ होता है इसमें ब्लड आता है और जो अपशिष्ट पदार्थ होता है उसको छान करके और यूरिन के माध्यम से ये निकालता है। लेकिन कभी-कभी ये जमा होते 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 जो है स्टोन बन जाता है, ठीक है, स्टोन बन जाता है, जिससे हमें काफ़ी ज़्यादा पेन हो जाता है और ये रुकावट करने लगता है, ठीक है। इसको बोलते हैं पथरी, ठीक है, आम भाषा में इसको पथरी भी कहा जाता है, पथरी भी इसको कहा जाता है। तो ये जो बना होता है ये कैल्शियम ऑक्जेलेट का महीन ठोस क्रिस्टल होता है, ठीक है, कैल्शियम ऑक्जेलेट, ऑक्जेलेट, ऑक्जेलेट होता है ये, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। चलिए, अच्छा आपको हो गया था। प्रकाश संश्लेषण में अप्रकाशिक अभिक्रिया को यह नाम दिया गया है क्योंकि, बताइए, प्रकाश संश्लेषण में अप्रकाशिक अभिक्रिया को क्या नाम दिया गया है? क्वेश्चन नंबर 16, इसका सेंस होगा इसमें प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है। देखिए प्रकाश संश्लेषण की वह अवस्था जिसमें प्रकाश की उपस्थिति, ठीक है, इसकी आवश्यकता नहीं होती है, उसको अप्रकाशिक अभिक्रिया या प्रकाश स्वतंत्र अभिक्रिया कहा जाता है। यह अभिक्रिया हरित लवकों के स्ट्रोमा भाग में होता है, ठीक है, ये कहाँ होता है? तो ये जो हरित लवक है, ये जो आप देख रहे हैं पौधे का हरित लवक भाग है, और ये वाला जो पार्ट है ना, इसको कहा जाता है स्ट्रोमा, ठीक है, तो इस स्ट्रोमा में ये होता है, ठीक है, स्ट्रोमा में भाग में ये होता है। अधिक संख्या में कम समय में एक जैसे पौधे किस प्रणाली से उत्पन्न किए जा सकते हैं? क्वेश्चन नंबर 17, अधिक संख्या में कम समय में एक जैसे पौधे, कहा जा रहा है कि बहुत ही कम समय में, थोड़े समय में एक ही जैसा पौधा, बहुत कम समय में बहुत सारा पौधा बनाया जा सकता है, उत्पन्न किए जा सकते हैं। कैसे? देखिए इसका सही आंसर होगा ऊतक संवर्धन तकनीक से, टिश्यू कल्चरिंग टेक्निक से, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। देखिए यह है ऊतक संवर्धन तकनीक। ऊतक संवर्धन तकनीक द्वारा अधिक संख्या में कम समय में एक जैसे पौधे, ध्यान दीजिएगा, एक जैसे पौधे उत्पन्न किए जा सकते हैं। इस तरह ये जो टेक्नोलॉजी है, ये जो तकनीक है, इस तकनीक में प्रयोगशाला में पादप ऊतकों को उचित संवर्धन माध्यम में संवर्धित करके और अधिक संख्या में रोग विहीन जो पौधे होते हैं, बिना रोग बीमारी वाले जो पौधे होते हैं, उनका विकास किया जाता है, ठीक है। रोगों को फैलाने वाले कीटों को कहा जाता है, रोगों को फैलाने वाले जो कीट होते हैं उनको क्या कहा जाता है? अठारह, इसका सही आंसर होगा वेक्टर, ठीक है, वेक्टर। रोगों को फैलाने वाले कीट को वेक्टर या वाहक कहा जाता है, इसी को वाहक या वेक्टर कहा जाता है, ठीक है। ये रोगजनकों के लिए पोषद मतलब कि होस्ट का कार्य करता है, ठीक है, ये होस्ट का कार्य करता है रोगजनकों के लिए और एक स्थान से दूसरे स्थान तक इसको संचरित करता है। चमगादड़ निम्नलिखित में से किस रोग के रोगाणुओं के प्राकृतिक पोषक हैं? चमगादड़, चमगादड़ निम्नलिखित में से किस रोग के रोगाणुओं के प्राकृतिक पोषक हैं? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, इसका सही आंसर होगा इबोला, इबोला बुखार। चमगादड़ इबोला बुखार के रोगाणुओं के प्राकृतिक पोषक होते हैं ये, देखिए ये है चमगादड़, ठीक है। इस रोग में शरीर जो है, शरीर को जो नसें हैं वो रुधिर का स्राव, रक्त का स्राव बहुत ज़्यादा करती हैं, अंग पूरी तरह से खराब हो जाता है इस बीमारी में। तो इसका जो कारक है वो है चमगादड़। बायोटेक्नोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस वैज्ञानिक ने किया? बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, बायोटेक्नोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कार्ल इरेके ने किया था, ठीक है, कार्ल इरेके महोदय ने किया था 1917 ईस्वी में, ठीक है, 1917 ईस्वी में, और सूअरों के उत्पादन के लिए किया था, ठीक है, किसके लिए किया था? सुअरों के उत्पादन के लिए। बृहत एकीकृत सिद्धांत ग्रैंड यूनिफाइड थ्योरी किससे संबंधित है? ग्रैंड यूनिफाइड थ्योरी किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 21। गैर गुरुत्वाकर्षण मूलभूत बलों का एकीकरण, ठीक है। एक व्यक्ति कार में जो विराम में है, कार में बैठा हुआ है, विराम अवस्था में है, सड़क के कार सड़क से कार के चार पहियों में से प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है। जब कार सीधी समतल, जैसे एक कार है, ठीक है, ये मान लिया कि कोई कार है, ये इसके चार पहिए हैं, ठीक है, इसके चार पहिए हैं। कहा जा रहा है कि सड़क के कार के चार पहियों में से प्रत्येक पर प्रतिक्रिया आर है, इस पर सड़क है और इस पर प्रतिक्रिया आर लग रही है। जब कार सीधी समतल सड़क पर चलेगी तो अग्र पहियों में, ये आगे का जो पहिया है ये सीधा चल रही है, ठीक है, तो ये जो आगे का पहिया है इसमें प्रत्येक पर प्रतिक्रिया में क्या परिवर्तन आएगा, क्या परिवर्तन चेंज चेंज आएगा, यह आर के बराबर होगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। एक केस नली में जल की अपेक्षा एक तरल अधिक ऊंचाई तक चढ़ता है तो इसका कारण है, कहा यह जा रहा है, कहा यह जा रहा है कि एक केस नली है, इसमें मतलब केस नली है कि एक ऐसी नली है, अभी दिखाता हूं तस्वीर में, जिसमें एक में पानी है, ठीक है, एक में पानी है और एक में कोई और लिक्विड है, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि इसमें पानी उतना ऊपर नहीं चढ़ रहा है जितना ये वाला लिक्विड ऊपर चढ़ रहा है। क्यों? देखिए इसका सही आंसर होगा तरल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा ज्यादा है, ठीक है। यहाँ पे आप तस्वीर में देख सकते हैं, ये तस्वीर है, ठीक है, ये मान लिया कि जल है, ये जल है, ठीक है, और ये कोई और तरल है, ठीक है, कोई और तरल है, ठीक है, कोई और तरल है। तो यहां पे कहा जा रहा है, ठीक है, दोनों में से कोई ले लेंगे। मान लिया कि ये जल है, इसमें तो कम दिखाया गया है, मान लिया कि ये ऊपर चढ़ गया ज्यादा, ठीक है, ये जो है इसमें कम दिखाया गया इमेज में, इसमें जो है ये इतना ऊपर चढ़ गया जबकि पानी इतना ही ऊपर चढ़ा है केस नली में। ये क्यों ऐसा हो रहा है, इसके पीछे क्या कारण है? तो ये जो तरल है, ये जो लिक्विड होगा, ठीक है, ये जो लिक्विड होगा, इस लिक्विड की क्या खास बातें होंगी कि इसमें पृष्ठ तनाव ज्यादा है, ठीक है, इसमें पृष्ठ तनाव ज्यादा होगा, ठीक है, पृष्ठ तनाव ज्यादा होगा, इसलिए।
यदि प्रकाश परावर्तन की परिघटना न होती तो उसके संभावित निहितार्थ क्या हैं? प्रकाश, कहा जा रहा है कि यदि प्रकाश परावर्तन की परिघटना न होती तो उसके संभावित निहितार्थ क्या हैं? क्वेश्चन नंबर 24। देखिए, व्यक्ति दर्पण का उपयोग करने में सक्षम नहीं होता, ठीक है, एक तो बात ये, अगर प्रकाश नहीं होता, ठीक है, प्रकाश नहीं होता तो क्या हम दर्पण का प्रयोग कर पाते? नहीं कर पाते। दूसरा, हम अपने आसपास की वस्तुओं को देख नहीं पाते, ठीक है, देख नहीं पाते। सौर पैनल काम नहीं करता। देखिए, एक चीज ध्यान दीजिएगा कि हम किसी भी वस्तु को तब देखते हैं जब प्रकाश उस पर टकराता है और टकराने के बाद हमारी आंखों तक आता है, तब हम किसी वस्तु को देख पाते हैं, ठीक है। तो हम दर्पण में कैसे अपने आप को देख लेंगे जब प्रकाश ही नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो और तीन जो है वो केवल सही है, ठीक है, दो और तीन। टीवी तो देख ही सकते हैं, टीवी चालू रहेगा, आराम से देख लेंगे। ऐसा थोड़ी है कि अपने घर में आपने टीवी रात को चला रहे होंगे तो ऐसा थोड़ी है कि लाइट भी जलाते हैं तब टीवी में दिखता है, ऐसा तो नहीं है ना कि जब आप लाइट चला जलाते हैं तब टीवी दिखता है। अंधेरे कमरे में लाल प्रकाश से प्रदीप्त हरी वस्तु कैसी दिखाई देती है? अंधेरे कमरे में लाल प्रकाश से प्रदीप्त हरी वस्तु कैसी दिखाई देती है? क्वेश्चन नंबर 25। देखिए, ये काला नजर आएगा, ठीक है, काला नजर आता है। ताप उपकरणों की कॉइल साधारणतः अत्यधिक पतली और लंबी बनाने का उद्देश्य क्या है, बताइए। कहा जा रहा है कि ताप उपकरणों की कॉइल साधारणतः अत्यधिक पतली और लंबी बनाने का उद्देश्य क्या है? जैसे ताप उपकरण हीटर आपके यहाँ है, हीटर होता है ना, तो हीटर का जो कॉइल होता है वो काफी ऐसे लंबा और पतला बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? तार के प्रतिरोध में वृद्धि करना ताकि तापन प्रभाव बढ़ जाए, ठीक है। ये देखिए, ये है कॉइल, ये एक हीटर है, ठीक है, ये हीटर है और ये नाइक्रोम का तार होता है बाबू, ये जो होता है वो नाइक्रोम का तार होता है और यही विद्युत इसमें प्रवाहित करने पर ये गर्म हो जाता है, ठीक है, ये गर्म हो जाता है। कहा जा रहा है कि इसको पतला और लंबा इसलिए बनाया जाता है, लंबाई बढ़ने और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल घटने के साथ प्रतिरोध बढ़ जाता है, इसलिए तापन प्रभाव ज्यादा हो जाता है, ठीक है।
आगे चलते हैं। एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम से वाष्प में 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम तक ले जाने के लिए कितने कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होगी? क्वेश्चन नंबर 27, देखिए इसका सही आंसर होगा 720। चलन की गुप्त ऊष्मा 80 कैलोरी प्रति ग्राम है, है ना, तो इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। एक उच्च प्रशिक्षित गायक ऐसी तान छेड़ सकता है जिससे कांच चकनाचूर हो जाता है। ध्वनि तरंगे द्वारा प्रदर्शित की जाने वाली निम्नलिखित में से कौन सी परिघटना इसके लिए जिम्मेवार है? कोई ऐसा गाना गाया फटा बांस की तरह कि शीशा जो है सामने जो रखा हुआ है वो टूट गया, ठीक है। तो कहा यह जा रहा है, या कभी-कभी आपने देखा होगा कि घर में जो होम थिएटर बजाते हैं ना, उनका जो घर होता है कभी-कभी वो फट जाता है, ठीक है, या शीशा वाला जो है वो टूट जाता है। ऐसा क्यों होता है? देखिए इसका सही आंसर है अनुनाद के कारण, ठीक है, अनुनाद, रेजोनेंस इसको बोलते हैं अंग्रेजी में, ठीक है, अंग्रेजी में रेजोनेंस इसको बोलते हैं। आपने देखा होगा कि जो मीटिंग हॉल होता है या कुछ भी ऐसा होता है जहाँ पे बातचीत या ऊंची आवाज़ में बात करनी है, तो उसके लिए दीवारों में होल बनाया जाता है, दीवारों में होल बनाया जाता है, ठीक है। स्टेथोस्कोप में रोगी के हृदय की धड़कन की ध्वनि चिकित्सक के कान तक किस रूप में पहुंचती है? 29, देखिए बहुपरावर्तन, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। देखिए इसको कहा जाता है स्टेथोस्कोप। ये महिला डॉक्टर हैं और ये वाला ऐसे कान में हेडफोन लगा करके और ऐसे यहाँ पर रख करके और ये लोग सुनते हैं, है ना, कि हार्ट बीट कितना तेज़ है क्या है, इसको ये लोग सुनते हैं और पता नहीं क्या क्या इनको पता चल जाता है, हम लोग को तो नहीं पता। तो स्टेथोस्कोप इसी को कहा जाता है, इसको स्टेथोस्कोप कहते हैं, स्टेथोस्कोप इसको कहा जाता है, ठीक है। तो धड़कन की आवाज़ की ध्वनि सुनने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है? बताइए। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत का मंद चालक नहीं है? क्वेश्चन नंबर 30, देखिए इसका सही आंसर होगा सिलेनियम। सिलेनियम सर्वाधिक विद्युत चालक है, ठीक है, सर्वाधिक विद्युत चालक है।
एक मकान में दो बल्बों में से एक दूसरे से अधिक चमकदार है। मान लिया कि एक घर है, एक बल्ब है, ठीक है, और ये वाला जो बल्ब है ना, ये जो बल्ब है और एक और ये बल्ब है, ठीक है, हाँ एक और बल्ब है और ये जो बल्ब है, एक जो है ये ज़्यादा चमकदार है, ये वाला ज़्यादा चमकदार है और ये वाला कम चमकदार है, ठीक है, कम चमकदार है। अब वही कहा जा रहा है आपसे कि दोनों बल्बों में से एक दूसरे से अधिक, एक मतलब कि ज़्यादा रोशनी दे रहा है और एक कम रोशनी दे रहा है। इन दोनों में से किस बल्ब में, में उच्चतर अवरोधक है? इन दोनों में अवरोधक सबसे ज्यादा किस में है बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, इसमें होगा मंद रोशनी वाले बल्ब में, ठीक है, इसमें जो है उच्च अवरोधक होगा, ठीक है, इसमें उच्च अवरोधक होगा। अधिक विद्युत ऊर्जा का क्षय करने वाला बल्ब अधिक प्रकाश उत्पन्न करता है, ठीक है। अतिचालकता किस तापमान पर अत्यधिक आर्थिक महत्व की हो सकती है जिससे लाखों रुपए की बचत हो? Super conductivity. Question number thirty two, सामान्य तापमान पर, ठीक है, सामान्य तापमान पर। भारत सरकार ने झामा झामा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि उसमें से ऐसी धातु, ऐसा तत्व निकाल सकते हैं जिसका उपयोग ट्रांजिस्टरों में होता है। वह निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है? तैतीस, इसका सही आंसर होगा जर्मेनिया, ठीक है, जर्मेनिया। झामा आप लोगों ने नाम सुना होगा, झामा कहते हैं जला हुआ जो कोयला होता है ना उसको झाम या झामा कहा जाता है, ठीक है, जला हुआ कोयला, ठीक है, जला हुआ कोयला, इसी को झामा कहा जाता है, ठीक है, इसी को झामा कहा जाता है। इससे जर्मेनिया तत्व निकाले जाते हैं, इससे जर्मेनिया तत्व निकाला जाता है, इसका उपयोग ट्रांजिस्टर निर्माण में होता है। इसीलिए कहा जा रहा है कि झामा के निर्यात पर पूर्ण प्रतिबंध गवर्नमेंट ने लगा दिया कि नहीं नहीं नहीं, नहीं इसको कहीं नहीं भेजना है, इसमें से अभी जर्मेनिया तत्व निकालेंगे। सभागार के छत और दीवारें सामान्य रूप से संपीड़ित फायरबोर्ड, खुरदरे प्लास्टर या पर्दे जैसे पदार्थों से ढके हुए थे, क्यों?
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, देखिए दीवारों से टकराकर ध्वनि तरंगों के बार बार परावर्तन के बचाव, मतलब कि इको से बचाव के लिए, है ना, आवाज इको ना हो, ठीक है, प्रतिध्वनि बार बार ना आए टकरा करके, इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि दीवारों में कपड़ा लगा देते हैं, या जो उसको प्लास्टर होता है उसको खुरदरा बना देते हैं, होल टाइप का बना देते हैं, इस टाइप का कर देते हैं, ठीक है, फायर बोर्ड उसमें लगा देते हैं, ऐसा कुछ कर देते हैं हम लोग, ठीक है, ताकि गूंजे नहीं आवाज, साफ साफ कहें। आधुनिक आयुर्विज्ञान आयुर्वैज्ञानिक विज्ञान में नाभिकीय औषधियां नैदानिक और उपचार के प्रभावी उपकरणों के रूप में उभर रही हैं। यह वास्तव में 35 रेडियो आइसोटॉप्स हैं। अल्फा कण के दो धन आवेश होते हैं, इसका द्रव्यमान लगभग बराबर होता है। 36 हीलियम के एक परमाणु के नाभिक के परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है। परमाणु में कक्षों को भरने का क्रम नियंत्रित होता है। क्वेश्चन नंबर 37 ऑफबाउ सिद्धांत द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक गुणधर्म अदिश राशियां हैं? भौतिक गुणधर्म अदिश राशियां हैं। क्वेश्चन नंबर 38 भार और विस्थापन ये अदिश राशि है। अदिश राशि उस राशि को कहते हैं जिसमें केवल परिमाण होता है। क्या होता है? सिर्फ उसमें परिमाण होता है, डायरेक्शन नहीं होती है। और सदिश राशि उसको बोलते हैं जिसमें डायरेक्शन और परिमाण, दिशा और परिमाण दोनों होता है, ठीक है। यदि आप तेल की कुछ बूंदे बूंदों को एक कागज के टुकड़ों पर रखें एवं इसे बिजली के बल्ब के ऊपर रखें तो कागज निम्नलिखित में से किसके गुण को प्रदर्शित करेगा? देखिए, मान लिया कि एक ये कागज है, ठीक है, और इस कागज पर तेल की बूंद आपने गिरा दी तो, और यहाँ पर एक बिजली का बल्ब आपने रख दिया, जलता हुआ ऐसा लाइट रख दिया, क्या आपको लगेगा? परभासी पदार्थ, ठीक है, ऑप्शन बी परभासी। ऐसे पदार्थ जिनके माध्यम से वस्तुओं को देखा जा सकता है लेकिन स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता है। पारदर्शी बोलते हैं कि देख सकते हैं, जैसे मैं चश्मा लगाया हूं, ठीक है, ये कांच है तो इसके पार मैं देख सकता हूं, तो इसको पारदर्शी बोलते हैं। लेकिन वैसा वस्तु जिससे हम देख तो सकते हैं लेकिन स्पष्ट नहीं देख सकते, उसको बोलते हैं परभासी पदार्थ, ठीक है। तो तेल अगर पेज पर या कागज पर गिर जाता है तो ऐसे आप करेंगे, उस पार देखेंगे तो नजर आएगा, ठीक है, नजर आएगा लेकिन बहुत कम नजर आएगा, ठीक है, थोड़ा बहुत नजर आएगा, स्पष्ट नहीं नजर आएगा, तो उसको बोलते हैं परभासी।
निम्नलिखित धातु युग्मों में से किस एक में क्रमशः सबसे हल्की धातु तथा सबसे भारी धातु है? सबसे हल्की और भारी धातु। क्वेश्चन नंबर चालीस, देखिए यहाँ पे लिथियम और ऑस्मियम, ठीक है, लिथियम और ऑस्मियम। लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन और परमाणु भार छः पॉइंट नौ चार एक होता है। माणिक्य और नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं? माणिक और नीलम रासायनिक रूप से कैसे जाने जाते हैं? Question number forty one, aluminium oxide, ठीक है। नीलम कोरंडम के ज्वारात रूप हैं और ये एल्यूमिनियम ऑक्साइड के क्रिस्टलीय रूप में पाए जाते हैं। किस धातु से बनाई मिश्र धातु को हवाई जहाज हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बे में पुर्जों के काम में लिया जाता है? बताइए। हम्म कहा जा रहा है कि कौन सा मिश्र धातु है जिसका यूज हम लोग हवाई जहाज बनाने में और रेल के डिब्बे बनाने में करते हैं? देखिए इसका सही आंसर होगा एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम तांबा और लोहे की तुलना में हल्का होता है, ठीक है, हल्का होता है, इसीलिए इसका प्रयोग इसमें किया जाता है। एल्यूमिनियम में जंग भी नहीं लगता है। निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। किसके कारण? हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, ठीक है, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण पीतल का रंग फीका पड़ जाता है, ध्यान दीजिएगा। साबुन लगाने पर सफेद कपड़े पर सब्जी का दाग लाल भोले रंग में परिवर्तित हो जाता है, यह क्या इंगित करता है? कभी आप लोगों ने ऐसा फील किया होगा कि गए पार्टी में खाने और हड़बड़ी में इतना खा लिया कि कल तो मिलना है नहीं और कहीं ख़त्म ना हो जाए चिकन, है ना, या मशरूम वाला सब्जी ख़त्म ना हो जाए, जल्दी से खा करके फिर एक प्लेट लेना है, तो जल्दी जल्दी में क्या करते हैं, कपड़े उपड़े सब पर गिरा लेते हैं उसको, है ना। अब फिर घर पर आकर के उसको जब धोते हैं सोडा से या साबुन से धोते हैं तो उसका रंग बदल जाता है, पीला से लाल टाइप का हो जाता है या लाल भूरा हो जाता है। मतलब क्या होता है? देखिए इसका सही आंसर होगा साबुन की क्षारीय प्रकृति, ठीक है। हल्दी प्राकृतिक अम्ल क्षार का सूचक होता है, ठीक है। जब सफेद कपड़े पर साबुन या किसी डिटर्जेंट से आप धोते हैं तो ये लाल हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये क्षारीय प्रकृति का है, ठीक है।
कॉपर सल्फेट का जलीय घोल अम्लीय होता है क्योंकि इस लवण का कॉपर सल्फेट का जलीय घोल अम्लीय होता है क्योंकि इस लवण का 45 जल अपघटन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है? 46 नाइट्रोक्लोरोफॉर्म, ठीक है, ये विस्फोटक नहीं है। इसका प्रयोग निश्चेतक के रूप में किया जाता है। जब मरीज का ऑपरेशन ये सब किया जाता है तो उसको बेहोश करने के लिए किया जाता है, है ना, बेहोश करने के लिए किया जाता है, बेहोश करने में। निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए चिप्स विनिर्माता साधारणतः चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन गैस भरते हैं? चिप्स जब आप लोग मार्केट में खरीदने जाते हैं, है ना, तो चिप्स का पैकेट इतना बड़ा रहता है और उसमें रहता है इतना सा चिप्स, पूरा गैस भरा हुआ होता है। वो गैस होता है नाइट्रोजन का। क्यों? देखिए इसका सेंसर का चिप्स के ऑक्सीकरण को रोकने के लिए, ठीक है, ऑक्सीकरण को रोकने के लिए। आगे है सफेद, लाल और काला निम्नलिखित में से किस तत्व से संबंधित अपरूपी प्रारूप है? इसका राइट आंसर होगा फास्फोरस। निम्नलिखित में से किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? किस एक को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? 49 जीनॉन, ठीक है, जीनॉन ये एक अक्रिय गैस है, इसको स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। डॉक्टर द्वारा एंथीसी, एंथीसिया के रूप में प्रयोग होने वाला हास्य गैस है नाइट्रस ऑक्साइड को हास्य गैस, लाफिंग गैस भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का 50 क्वेश्चन साइंस का। आप लोग थोड़ा शेयर कर दीजिए, बहुत कम स्टूडेंट थे आज, ताकि उनको पता चल सके कि क्लास शुरू हो गया साइंस का फिर से। और मुझे आप अनअकैडमी पर भी फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए और इसमें BPSC कैटेगरी सेलेक्ट कीजिएगा, अभिमन्यु मेरा नाम आएगा, फॉलो कर लीजिएगा। ये शाम सात बजे फ्री क्लास आता है, इसमें आप लोग जरूर आइएगा। क्लास को अनलॉक करने के लिए पहले आपको BPSC कैटेगरी सेलेक्ट करना है, शाम को सात बजे इसको ज्वाइन करना है। आ, क्लास को अनलॉक करने के लिए आपसे कोड पूछा जाएगा, कोड में आपको लिखना होगा A B H ten, A B H ten code लिखेंगे तो बिल्कुल फ्री में क्लास अनलॉक हो जाएगा। तो अभी तक लगभग 190 सेट मैंने करा दिया है, आप लोग जरूर आइए। और जाते जाते Telegram Group को ज्वाइन करते जाइएगा, पीडीएफ वहीं पे आप लोगों को मिलेगा। तो मिलते हैं फिर, थैंक यू. शेयर जरूर करते जाइए।